बच्चो शुप्रभाद, पिछले कक्षा में हमने मीरा के साहितिक परिचे और पहले पद की ब्याख्याद आपको बताई थी, आज हम मीरा के दूसरे पद के बारे में चर्चा करेंगे, और मीरा का जो दूसरा पद है, उसकी जो पंक्तियां है, सुर्गवाद की देखे, स्य स्याम, स्याम स्रीक्रष्ण के लिए और गिर्धारी लाला स्रीक्रष्ण के लिए सब्द प्रयोग किये गए हैं, और मीरा कह रही है कि हे स्रीक्रष्ण, हे स्याम मुझे जो है अपना नौकर बना लीजिए, चाकर बना लीजिए, सेविका बना करके अपने पास रख लीजि कैंगी कि अविक optic जणगाली अंगे आपकी ल relative करोंगी और ब्रसन प्रतियाप के दर्सन प्राप्त करोंगी और भृंदा नंग्याक कुछ गलियों में रहकर के मैं लिद की अर्थात ज्रीक्र्ष्ν की का कि लीला काकुर में आपके नुकरी करूंगे झा मैं आपके पास रहूंगी तो नित्म प्रती जो आपके दर्सन करूंगे, यह जो है मेरे बेतन के तोर पे हो जाएगा और जो सुमिरन करोंगी आपका इस्मरन करोंगी वह जो है मेरे खर्च के लिए हो जाएगा और जो मैं आपकी भक्ती करोंगी वह मेरी जागीर के तोर पर मेरे पास सुरक्षित रहेगी मोर मुकुट पी तामर्स हुए गल वैजन्ती माला विंदरा बन में धेन चरावे मोहन मुरली वाला अठाज जो है मीरा कह रही है कि जो स्रीकरश्न है स्रीकरश्न के रूप सौंदर का वर्णन करते हुए मीरा कह रही है कि सिर पर जो है मोर के पंखों का मुकुट है गले में वैजन्ती पुस्कों की माला है पीले वस्तर धारण किये हुए स्रीकरश्न बहुत ही सुंदर बहुत ही अच्छे लग रहे हैं उनका रूप शौंदर जो है बहुत अच्छा सुविवस्थित और सुसोभित हो रहा है ऐसा जो है मीरा इन पंक्तियों में कह रही है उंचा उंचा महल बनाओं बिच बिच विराखों बारी सामर्यारे दर्शन पाओं पहल को सुंगे सारी मीरा जी कह रही है कि मैं जब आपकी सेविका रहोंगी तो उंचे उंचे बड़े-बड़े महल बनाओंगी उनके बीच बीच में जो है आपके दर्शन के लिए आपके दर्शन पाने के लिए जरोखा या खिड़की रखूंगी और मैं आपके दर्सन पाने के लिए जो है के सरिया रंकी साड़ी पहन करके जो है आपके सामने जो है आउंगी आधी राद प्रभ दर्सन जी जो जमना जी रे तीरा जमीरा रे प्रभ गेर धर नागर इवड़ा धरो अधीरा यहाँ पे जो है मीरा कह रही है कि हे स्री कृष्ण तुम मुझे आधी राद को यमना नदी के किनारे अपने दर्सन देना क्योंकि मैं मीरा जो है कह रही है कि मैं आपके दर्सनों के लिए बहुत ज़्यादा अधीर हो रही हूँ और्था दछी इस पूरी पंक्ति में देखिए कि मीरा जो है स्री कृष्ण से कह रही है स्री कृष्ण से अनने बिने कर रही है नोकर बना करके रख लिजए दासि या सेव क्या बना लिजए सेव क्या बन करके मैं आपकी सेवा करूंगी इसके परिणास रूप मुझे जो है तीन चीजों का लाब होगा एक तो मैं आपके प्रति दिन दर्सन करूँगी और इसके बाद आपका इसमरण करूँगी और मेरे मन में जो भक्ति का भाव जगेगा वह जागीर की तोर पर रहेगा और ये तीनों बातें बहुत ही आसानी स से बहुत ही सरलता से मुझे प्राप्त हो जाएंगी मीरा आगे यह भी कहती है कि सिवका रहते हुए मैं आपके लिए उचे-उचे-उचे महल बनाऊंगी उनमें जो है बीच-बीच में जरोखा रखोंगी उनको अच्छे से सजाऊंगी और मैं आपसे मिलने के लिए जो है कि सरिया रंकी साड़ी पहन करके आऊंगी इसके साथ साथ जो है मीरा यह भी कह रही हैं स्रीकृष्ण के जो है रूप शंदर का वर्णन करते हुए कह रही हैं कि स्रीकृष्ण जो मोर के पंखों का सिर पर मुकुट लगाए हुए हैं वह अत्यमत शुशोवित है गले में स्रीकृष्ण का बहुत ही सुंदर बहुत ही अच्छा लग रहा है और ऐसी इस्तिती में जो है मीरा यह भी कह रही हैं कि मैं आपके जो है दर्शन करते हुए आपकी सेवक्या रहते हुए जो है जमना नदी के किनारे रात में 12 वजे आपके मिलने के लिए ब्याकुल हूँ बेचैन हूँ इस तरीके से मीरा ने स्रीकृष्ण की भक्ति करते हुए स्रीकृष्ण को मिलने के लिए आतुर दिखाई देती हैं इसमें पद में मीरा ना केवल स्रीकृष्ण के प्रति भक्ति का भाव रखती हैं बलकि यहां पे जो सामर्या सब्द का प्रियोग किया गय स्रीक्रश्ण के प्रति मीरा का प्रेम भी प्रदर्शित करता है इस पद में जो है मीरा अपने आपको स्रीक्रश्ण की पत्नी के रूप में देखती हैं इस पद में जो है मीरा ने पूरी तरह से अपने आपको स्रीक्रश्ण के प्रतिसमर्पित कर दिया है उनके दर्सन पान के लिए मीरा जो है बहुत ही अधीर हैं बहुत ही ब्यापुल हैं मीरा पूरी तरह से अपने आपको स्री कृष्ण के पृत समर्पित कर देती हैं उनके समर्पन की भावना ही मीरा के काव की जो है बहुत बड़ी विसेस्ता है मीरा के इस काव में जो है देखने में तो प्रति पूरे संसार की बात है पूरे संसार को जो है यह मीरा मानती हैं किसी क्रश्म जो पूरे संसार के कश्टों का निवारण कर सकते हैं इसलिए जो है मीरा स्रीक्रश्म की सेद का यादासी बन करके रहना चाहती हैं इनकी जो भासा है राजस्थानी और पंजाबी गुजराती अभी भासाओं में मिलते हैं मीरा जी के लगभग जो है 200 फुटकर पद हैं और इसके अलावा इनके जो प्रमुख्र रचनाएं हैं इनकी प्रमुक्रचनाएं हैं नर्सी जी का महरो, गीत गोविंद का टीका, मीरा जी की गर्वी, मीरा के पद, राक सोरट के पद, रास गोविंद, यह जो है इनकी प्रमुक्रचनाएं हैं और जिन में से सबसे प्रमुख और सबसे ज़्यादा जानेवाने मीरा के पद हैं। इन सब के अलावा जो है मीरा और आनिक अख्यानों के आधार पर जैसा कि हमने आपको पिछले कक्षा में पिछले पद में बताया है कि मीरा भगवान को ही अपना पूरा सरवस्त से मानती हैं सब कुछ मानती हैं और भगवान के अलावा वो किसी अन्य से किसी प्रकार की प्रार्थना किसी प्रकार की अन्य बिना किसे प्रकार के आसा या अपेक्षा नहीं करती हैं। पौरानी को धारणों पे पिछली पद में आपने देखा कि मीरा स्रीकृष्ण को उलाना देते हुए कह रही हैं कि जैसे आपने जो है दुरुपदी की लज्जा बचाई उसकी रक्षा की गजराज की रक्षा की और जो है इसके अलावा आपने नर्सिंग का रूप धारण कर दूसरे पद में मीरा जो है अपने आपको पूरी तरह से स्रीकृष्ण के पर समर्पित करते हुए अपने जो है सेविकाय अदासी बन करके उनके साथ जीवन बतीत करना चाहती हैं और उसके लाव भी वो सरलता से बता रही है कि क्या-क्या उनको लाव मिलना है जैसे सुमि मिलता रहेगा इसमें जो है बच्चो मीरा ने अनुप्रा सलंकार का प्रयोग किया है जैसे भाव भगत इस तरीके के अनेक उदारान आपको मिलेंगे बच्चो जो है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही इस पाठ के सब्दार थ्यात करते हुए जितने भी प्रस्तोत्तर दि लेना है और इन पदों की ब्याख्या भी आप लोगों को लिख लेनी है धन्यवाद आपका दिन मंगल मैं हो